Game of bitcoin channel subscribe करिए और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट crypto अपडेट्स के लिए।
दोस्तों top 100 कॉइन्स की जो सीरीज़ मैंने स्टार्ट किया है उसमें कल हमने पिक किया था एवलांच। एवलांच का रिव्यू अगर आपने नहीं देखा है तो कल का मेरा वीडियो जाके देख सकते हैं। अब इसी सीरीज़ को कंटिन्यू रखते हैं और अपना नेक्स्ट कॉइन ढूंढते हैं कौन सा है। तो आज का जो कॉइन है, अगर हम लिस्ट के थ्रू जाएँ तो एवलांच के बाद जो नेक्स्ट कॉइन मैं रिव्यू करूँगा वो है monero, जो है रैंक नंबर 29 पे। इससे पिछले जितने भी कॉइन्स हैं जैसे कॉस्मोस, नियर वगैरह के रिव्यूज़ मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, तो वो आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर चैनल में आएंगे, प्लेलिस्ट में आएंगे, इधर आपको मिलेगी कॉइन खजाना प्लेलिस्ट। कॉइन खजाना प्लेलिस्ट में अभी फ़िलहाल 97 वीडियोज़ हैं और ये सारे के सारे प्रोजेक्ट रिलेटेड हैं, प्रोजेक्ट को रिव्यू किया हुआ है, तो ये पुराने वीडियोज़ आके आप देख सकते हैं। अब इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखने के लिए मुझे चाहिए आप लोगों का सपोर्ट, तो जितना ज़्यादा आप ऐसे वीडियोस को शेयर कर सकते हैं, जितना ज़्यादा आप वीडियो लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, उतना ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिलेगी आप लोगों के लिए रेगुलरली क्वालिटी कंटेंट बनाने की। और ख़ासकर अगर आप लोग चैनल सब्सक्राइब करते हैं, बेल नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करते हैं, तो आप भी अपडेटेड रहेंगे crypto की दुनिया से, जो कि बेयर मार्केट में और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यही टाइम है आपको ऐसे प्रोजेक्ट्स फाइंड आउट करना जिसमें आप पोटेंशियली इन्वेस्ट कर सकते हैं, ताकि जब बुल मार्केट आए तो आपको अच्छे खासे वहाँ पे रिटर्न्स मिलें। तो स्टार्ट करते हैं आज का रिव्यू, वो है monero coin का। और monero privacy coins का बादशाह है। अगर आप प्राइवेसी कॉइन्स के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले आपके दिमाग में monero ही आता होगा, क्योंकि ये सबसे पुराना कॉइन भी है। monero यानी कि XMR सात साल पहले लॉन्च हो गया था। सर्कुलेटिंग सप्लाई इसकी 18.1 मिलियन कॉइन्स की है। टोटल मार्केट कैप है 2.2 बिलियन डॉलर्स और अगर हम इनके ऑल टाइम हाई देखेंगे तो 542 इसका ऑल टाइम हाई था डॉलर की टर्म्स में चार साल पहले, और जो लोएस्ट था वो 2015 में था, यानी कि लॉन्च जब हुआ था सात साल पहले तो 21 सेंट्स का। प्राइस एक्शन वाइज अगर आप देखेंगे तो इस चार्ट से आपको ईजिली देखने को मिल जाएगा कि फ़िलहाल जो लेवल्स चल रहे हैं इसके एक सपोर्ट लेवल है, अगर इसको ब्रेक करता है तो प्राइस इसका डाउन जा सकता है। और फ़िलहाल जो लेवल है वो मल्टीपल लेवल्स पे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे टच पॉइंट करता है, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है ये। मार्केट कंडीशंस को देख के और ख़ासकर प्राइवेसी कॉइन्स को लेके जो नेगेटिव सेंटिमेंट है गवर्नमेंट्स की तरफ से, जहां पे प्राइवेसी कॉइन्स को रेगुलेट करने की, हेविली रेगुलेट करने की कोशिश करी जा रही है, उसके चलते प्राइस पर negative impact short term medium term में आपको देखने को मिल सकता है। और वही मेरे ख्याल से यहाँ पे टाइम होगा monero में एंट्री लेने का। तो लेवल्स के हिसाब से अगर हम बात करें तो सिक्सटी सेवेंटी डॉलर्स या उससे भी नीचे अगर आपको एंट्री मिलती है monero में तो आप कंसिडर कर सकते हैं। हालांकि ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। जहाँ तक रही बुलिशनेस की बात कि monero का प्राइस परफॉर्म कर सकता है कि नहीं, मल्टीपल एक्सेस रिटर्न्स दे सकता है या नहीं, वो सब डिपेंड करेगा कि रेगुलेशंस क्या टर्न लेती हैं, किस हिसाब से गवर्नमेंट्स क्रैक डाउन करते हैं, क्या monero को रिस्ट्रिक्ट एक्चुअली में कर पाते हैं कि नहीं। इसके अलावा चेन एनालिसिस जैसी फर्म्स कितने लेवल तक monero की ट्रांजैक्शंस को पेनिट्रेट कर पाते हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली monero की लिस्टिंग्स कहाँ कहाँ पर हैं और कितनी यहाँ पर मार्केट में उसकी लिक्विडिटी है। तो जहाँ तक रही सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस की बात और यहाँ पे monero की लिस्टिंग्स की बात, तो उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है गवर्नमेंट की तरफ से, खासकर प्राइवेसी कॉइन्स पर जितने भी लिस्टेड हैं सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर, उनके ऊपर गवर्नमेंट प्रेशर है लिस्टिंग्स रिमूव करने का। और यहीं से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, अगर आप देखेंगे तो monero को पिछले एक डेढ़ साल में काफ़ी सारी सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस से रिमूव कर दिया गया है। क्रैकन ने डीलिस्ट कर दिया है यहाँ पर, ये नवंबर 2021 में कर दिया गया था। उसके अलावा ईयू ने अनाउंसमेंट करी है जो कि रिसेंट है फर्स्ट अप्रैल 2022 की, कि वो एक प्रपोज लेजिस्लेशन लेके आएंगे जहाँ पर कोशिश करी जाएगी कि सारी प्राइवेसी रिमूव करी जा सके cryptocurrency से। ऐसे ही लगभग डेढ़ साल पहले बिट्रेक्स ने भी monero को अपनी एक्सचेंज से रिमूव कर दिया था। तो डिस्पाइट ऑल this कि इतनी एक्सचेंजेस से ये रिमूव हो चुका है, अभी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मेजर जो एक्सचेंज है यहाँ पे सेंट्रलाइज एक्सचेंज, वो बाइनेंस पर फिलहाल अभी भी लिस्टेड है। बट इतनी कम लिक्विडिटी मार्केट में होने के बावजूद भी और खासकर रेगुलेटरी प्रेशर होने के बाद भी अगर आप कंपेयर करेंगे तो monero ने अपना प्राइस जो है, जो प्राइस लेवल्स हैं, वो काफ़ी हद तक अच्छी तरीके से मेंटेन किए हुए हैं। और इसका सीधा सीधा क्रेडिट जाता है कम्युनिटी को और जो डेवलपर्स हैं monero के पीछे उनको, क्योंकि Monero one of the most advanced cryptos हैं आज की डेट में। हालांकि सात साल पहले ये इंट्रोड्यूस कर दी गई थी, पर इसके ऊपर कांस्टेंट डेवलपमेंट्स चल रही हैं। और जहाँ तक चेन एनालिसिस और काफ़ी सारी फोरेंसिक फर्म जिन्होंने क्लेम किया है कि monero को क्रैक कर दिया गया है, वो ट्रू सेंस में क्रैक नहीं किया गया है, वो एक प्रोबेबिलिस्टिक व्यू है, यानी कि आप 100% श्योरिटी के साथ उनको यूज़ करके पॉइंट आउट नहीं कर सकते। वो सिर्फ एक प्रोबेबिलिटी दे सकते हैं कि जो भी ट्रांजैक्शन monero पे हुई है वो किसी एक बंदे के साथ अगर लिंक्ड है तो उसका कुछ लिंक हो सकता है, बट 100% गारंटी उसकी नहीं है। तो एक ट्रू सेंस में monero को अभी तक ट्रेस नहीं किया गया है, कोई ऐसी फर्म नहीं आई है जिन्होंने ट्रू सेंस में monero को ट्रेस कर लिया है या फिर जो क्रिप्टोग्राफी यहाँ पे यूज़ हो रही है उसको ब्रेक किया है। अब आपको ये जान के हैरानी होगी, खासकर जो नए हैं crypto से जुड़े हैं, कि cryptocurrencies जनरली अनोनिमस हैं बट प्राइवेसी सेंट्रिक नहीं है। इनफैक्ट कैश और गोल्ड अगर आप यूज़ करते हैं उससे ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है यहाँ पर cryptocurrency, क्योंकि हर एक चीज़ ब्लॉकचेन पे रजिस्टर हो रही है, हर एक चीज़ आप ट्रेस कर सकते हैं। बट monero यहाँ पर एक ऐसी करेंसी है, एक ऐसा कॉइन है जो बहुत सिमिलर फीचर्स प्रोवाइड करता है कैश के, और इनफैक्ट कैश को सबसे ज़्यादा रिजेंबल करता है, क्योंकि यहाँ पे जितनी भी ट्रांजैक्शंस हैं वो अनोनिमस तो हैं ही, साथ ही साथ यहाँ पे प्राइवेट भी हैं। तो बिल्कुल वैसे ही जगह से आप कैश को ट्रेस नहीं कर पाते या बहुत मुश्किल होता है कैश को ट्रेस करना, एग्जैक्टली वही चीज़ यहाँ पे monero आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो ट्रू सेंस में डिजिटल मनी इक्वलेंट टू अगर कैश के साथ कंपेयर करें तो वो monero है। अगर आप monero के ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर पे जाएंगे तो आपको सिर्फ ट्रांजैक्शन हैशेस दिखाई देंगे, बट बाकी सारी जो चीज़ें हैं, क्या अमाउंट सेंड किया जा रहा है, कहाँ पे सेंड किया जा रहा है, किसको मिल रहा है, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कॉन्फिडेंशियल हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि monero को लेके काफ़ी एक्टिव डेवलपमेंट चल रही है डिस्पाइट द फैक्ट कि इतनी रेगुलेटरी यहाँ पे कंसर्न्स हैं, बट क्योंकि ये पूरा का पूरा ओपन सोर्स है और कोई एक कंपनी नहीं है, एक इंडिविजुअल नहीं है जिसको मैनेज कर रहा है, पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट डिसेंट्रलाइज्ड है। दो हज़ार से ज़्यादा नोड्स हैं जो monero होस्ट कर रहे हैं। monero के कोड बेस पे रेगुलरली काम किया जा रहा है, इसको और ज़्यादा रोबस्ट बनाने की कोशिश करी जा रही है और और ज़्यादा इसमें ऐसे फीचर्स इंट्रोड्यूस किए जाएंगे जो अभी के मुकाबले इसको और ज़्यादा प्राइवेट बना देंगे। तो वही अंदाज़ा आप लगा सकते हैं यहाँ पे रोड मैप को देखकर। रोड मैप में 2021 में क्या-क्या इन्होंने किया था। अगस्त 2021 में एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे चीज़ इंप्लीमेंट कर दी गई थी monero के अंदर, वो था monero बिटकॉइन अटॉमिक स्वैप्स, यानी कि आप monero से बिटकॉइन, बिटकॉइन से monero ऑन चेन यहाँ पे बिना किसी थर्ड पार्टी को अपना कंट्रोल दिए कर सकते हैं। यानी कि आपको किसी भी एक्सचेंज पर जाने की ज़रूरत नहीं है, पूरा का पूरा पी टू पी है, पूरा का पूरा डिसेंट्रलाइज्ड है और साथ ही साथ अनोनिमस और प्राइवेट तो है ही। अब 2022 में यहाँ पे आप देखेंगे तो हवानो बुलेट प्रूफ प्लस और ट्रिप्टिक, ये तीन चीज़ें हैं जहाँ पे काम किया जा रहा है। हवानो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हालांकि इसको, इसका यूआई को थोड़ा सा पॉज कर दिया गया है due to lack of funds, क्योंकि अभी मार्केट डाउन है। बट ये अगर इम्प्लीमेंट हो जाता है तो ये बहुत बड़ा बूस्ट देगा यहाँ पर monero की लिक्विडिटी को, क्योंकि हवानो जो है एक नॉन कस्टोडियल डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज होगी for crypto and fiat currencies built on Tor and Monero, और इससे ज़्यादा प्रिवेसी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होगा monero के लाइफ साइकिल में, क्योंकि यहाँ से आप सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस को पूरा हंड्रेड परसेंट कट कर देते हैं, उनकी आपको कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो जितना मर्जी रेगुलेटरी प्रेशर आपका सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर आए, चाहे monero वहाँ से डिलिस्ट हो, बट आपके पास कुछ ना कुछ यहाँ पे प्लेस हमेशा रहेगी एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज की वजह से, जहाँ पे आप monero को दूसरी करेंसीज में कन्वर्ट कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल ट्रस्टलेस वे में, बिना अपनी प्रिवेसी लूज़ किए। तो ये तो डेवलपमेंट में है ही। और साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ट्रिप्टिक जो कि है logarithmic size linkable ring structures with applications, तो बेसिकली यहाँ पे और प्रिवेसी इंक्रीज करने के लिए जो रिंग सिग्नेचर्स हैं उनको 11 से 16 इंक्रीज कर दिया जाएगा, जो कि प्रिवेसी को एनहांस कर देगा और साथ ही साथ उस एल्गोरिथम को, उस ट्रांजैक्शन को ट्रेस करना, monero को ब्रेक करना और भी ज़्यादा मुश्किल बना देगा। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी वो है second layer solutions for speed and scalability. तो बिल्कुल वैसे जैसे कि पॉलीगन नेटवर्क है, इथेरियम को स्केल करता है एक लेयर टू सॉल्यूशन, यही चीज़ monero में भी प्लान करी जा रही है। तो फ्यूचर monero का काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग है। अगर आप लेयर टू की बात करें, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस की बात करें, जहाँ पे लिक्विडिटी इंक्रीज हो रही है, स्केलेबिलिटी हो रही है, यहाँ पर स्पीड इंक्रीज हो रही है, तो डेफिनेटली एक अट्रैक्टिव प्रोपोजिशन बन जाता है monero फ्यूचर में। और गिवन द फैक्ट कि ये पूरा का पूरा कम्युनिटी ड्रिवन है, पूरा का पूरा डिसेंट्रलाइज्ड है और पिछले सात साल से एग्जिस्ट कर रहा है, प्राइस लेवल्स भी आपने देखे हैं, तो डेफिनेटली एक ऐसा कॉइन जो डिप्स में हम लोगों को अक्यूमुलेट करना चाहिए। फाइनली वीडियो खत्म करने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं जो एक Twitter अकाउंट में यहाँ पे शेयर हुए हैं, सिर्फ फर्स्ट जुलाई को ही यहाँ पे शेयर हुए हैं, तो काफ़ी रिसेंट है और इससे भी आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि monero कितना ज़्यादा पॉपुलैरिटी धीरे धीरे गेन कर रहा है। Monero transactions are higher than ever, तो ये चार्ट आपको दिखा रहा है कि monero की जो ट्रांजैक्शंस हैं वो पिछले सात साल में one of the highest level of transactions यहाँ पे हो रही हैं और ये कंपैरिजन यहाँ पे बिटकॉइन के साथ हो रहा है। दूसरा चीज़ यहाँ पे जितने भी प्राइवेसी कॉइन्स अगर आप देखेंगे उनमें से 98% जो ट्रांजैक्शंस है वो monero की ट्रांजैक्शंस हैं और बाकी सारे जो हैं प्राइवेसी कॉइन्स वो सिर्फ दो परसेंट वॉल्यूम केटर करते हैं। तो 98% प्राइवेसी कॉइन्स की ट्रांजैक्शन जो वॉल्यूम जनरेट हो रही है वो monero में हो रही है। तो मेरे हिसाब से monero पर डेफिनेटली आपको नज़र रखनी चाहिए, खासकर अगर आप इस कॉइन को उठाना चाहते हैं तो रेगुलेशंस के ऊपर नज़र रखिए। अगर प्राइवेसी कॉइन्स के ऊपर क्रैकडाउन हो रहा है तो वो ही टाइम होगा यहाँ पे फड के टाइम पर कॉइन्स बाय करने का या फिर अक्यूमुलेट करने का। बाकी हमेशा की तरह ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, आप लोगों के लिए बस एक पॉइंटर है, एक बेसिक ओवरव्यू है, ताकि आप इसके ऊपर अपनी रिसर्च जो है एक राइट वे में, राइट डायरेक्शन में कंटिन्यूड रख सकें। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.